गाइस आज है 18 नवंबर 2024। इस वीडियो में आज हम लोग एक बार फिर से बात करने वाले हैं निफ्टी बैंक निफ्टी के लेवल से टारगेट्स आने वाले कल ट्यूसडे सेशन ऑनवर्ड कैसे हो सकते हैं। अब देखो पिछले 5 to 6 days हो चुके हैं, वीडियो नहीं आ पा रहा था, जिसके पीछे प्रॉब्लम था हेल्थ इशू। थोड़ा आपको भी मालूम है कि दिल्ली के अंदर जो एयर पॉल्यूशन है बहुत ज़्यादा हो चुका है, जिसकी वजह से काफ़ी सारी दिक्कतें यहाँ पर हम लोगों को हो रही हैं, लाइक आइस में पेन होना, स्ट्रेन होना, कोल्ड होना, और उसकी वजह से काफ़ी दिक्कतें हैं। तो इसी वजह से जो है पिछले 4-5 दिन से तबीयत ख़राब होने की वजह से आपके लिए वीडियो तो नहीं आ पाया, लेकिन आपके लिए हमने लेवल्स अपडेट किए हैं लगातार आपके लिए लाइव मार्केट में Telegram के ऊपर, जिसमें आपको ये भी बताया गया था कि निफ्टी आज वीक रहेगा और बैंक निफ्टी आज पॉजिटिव है, स्ट्रॉन्ग है। आप देखो कि जिन लोगों ने Telegram फॉलो किया होगा उनको सुबह 9:08 पर हमेशा की तरह आज 18 नवंबर को लेवल अपडेट कर दिए थे कि निफ्टी का सपोर्ट 23,450 है, रजिस्टेंस 23,700 का है। बैंक निफ्टी का सपोर्ट आपको बताया था 50,100 से लेकर 49,900 और रजिस्टेंस आपको बताया था 50,650 से लेकर 700। गैप अप ओपनिंग जो थी आज की ट्रैप थी, क्योंकि आज गैप अप जो है काफ़ी अच्छा हुआ निफ्टी के अंदर, बैंक निफ्टी के अंदर, बट जो गैप अप था वो हमारे लिए गैप अप एक ट्रैप था दिखाने के लिए कि मार्केट हमारा पॉजिटिव है। और इसके बाद आपको हमने एक और अपडेट दिया था, और ये अपडेट हमने आपको दिया था कि निफ्टी के अंदर जो आज का जो डेटा है वो सेल ऑन राइस का है, और मार्केट में आपने देखा कि आज सेल ऑन राइस का रहा भी। बैंक निफ्टी जो है स्ट्रेंथ दिखा रहा है, 50,200 के ऊपर सपोर्ट बना रहा है, और आपको अपडेट किया भी था। निफ्टी का जो नया सपोर्ट आपको बताया था 12:30 बजे के बाद 23,600 रेजिस्टेंस है, 23,450 सपोर्ट है। तो आप देखो कि मार्केट आज एग्जैक्ट 23,450 के ऊपर ही क्लोज किया है, जो कि सपोर्ट था, और निफ्टी बैंक 50,200 के ऊपर इसने पॉजिटिव गेन्स के साथ में आज क्लोज किया है। तो हमारा मार्केट के अंदर आज थोड़ा सा जो ट्रेड सेशन था वो आज काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग था। Bank Nifty buy on dip था और निफ्टी का डेटा सेल ऑन राइस का था। इसके बाद आप देखो कि यूरोपियन मार्केट में क्या हो रहा है। देखो लंदन मार्केट पॉजिटिव खुला लेकिन नेगेटिव में क्लोज़ किया। पेरिस मार्केट पॉजिटिव खुला, नेगेटिव में क्लोज़ किया। फ्रैंकफर्ट डैक्स जर्मनी, इसने भी पॉजिटिव में आज ओपन करके आज नेगेटिव में क्लोज़ किया है। यूरोपियन मार्केट से फिलहाल हमें थोड़े नेगेटिव इंडिकेशन मिल रहे हैं कल के लिए। जिसके बाद हम लोग आते हैं एशिया के बाज़ार में, तो जापान के अंदर आप देखोगे यहाँ पर 420 पॉइंट्स की गिरावट हुई। हांगकांग के बाज़ार में पॉजिटिव है, चाइनीज़ मार्केट हल्का सा पॉजिटिव है। एशिया के बाज़ार अभी भी हमारे हल्के से नेगेटिव साइड में, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव नहीं। इसके बाद हम लोग आते हैं अमेरिकन मार्केट में, तो अमेरिकन मार्केट में आप देखो डाउ जोन्स के अंदर गिरावट चल रही है, नैस्डैक थोड़ा सा पॉजिटिव है, S&P 500 index थोड़ा सा पॉजिटिव है। अमेरिकन मार्केट फिलहाल हमें मिक्सअप इंडिकेशन दे रहे हैं, ऐसा नहीं है कि क्लियर कट बाय का इंडिकेशन है या सेल का है, वीकनेस भी नहीं है और बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ भी नहीं है। एक इंडाइसिस नेगेटिव है तो एक पॉजिटिव है सेम पॉइंट्स में। तो ओवरऑल जो ग्लोबल मार्केट का डेटा है वो मिक्सअप इंडिकेशन दे रहा है, क्लियर इंडिकेशन नहीं है, गिरावट के भी नहीं है और तेज़ी के भी नहीं है। अब इसके बाद देख लेते हैं कि FIS और DIS क्या करके गए। तो देखिए इसके लिए हम लोग आ चुके हैं 18 तारीख का आज का डेटा।
FIs लगातार बिकवाली कर रहे हैं, एक दिन ऐसा नहीं आया जिसमें उन्होंने अच्छी खासी खरीदारी की हो। आज भी 1400 करोड़ का माल बेचा है। DIS ने आज अच्छा खरीदारी की है 2300 करोड़ की। इंडेक्स ऑप्शन के अंदर बिकवाली है 18,000 करोड़ की। तो इंडेक्स ऑप्शन के साथ कैश मार्केट में भी लगातार FIs की तरफ से बिकवाली बनी है। निफ्टी 50 में बिकवाली है, बैंक निफ्टी में बिकवाली है, फिन निफ्टी और मिड कैप निफ्टी जिसकी वीकली एक्सपायरी ऑलमोस्ट खत्म हो चुकी है अब, इसमें भी 8,000 करोड़ की बिकवाली है। देखो कल बैंक निफ्टी का वीकली एक्सपायरी का आखिरी दिन है और ये आखिरी दिन जो है हो सकता है कि अच्छी वॉलेटिलिटी के साथ कल मार्केट एक्सपायर करे। इंडिया विक्स में आप देखो तो उछाल बना हुआ है, 16 के आसपास अभी हम लोग बने हुए हैं। तो कल वॉलेटाइल मार्केट आपको अच्छा मिल सकता है। बैंक निफ्टी है और सेल ऑन राइज रहेगा, बाय ऑन डिप रहेगा, उसके लिए तो हम लोग लाइव मार्केट में आपको अपडेट करेंगे ही। लेकिन इससे पहले देख लेते हैं कि पीसीआर रेशो के हिसाब से मार्केट क्या इंडिकेट कर। तो इसके लिए देखो हम लोग आ चुके हैं निफ्टी का डेटा आज 21 नवंबर का पीसीआर रेशो 0.71 है। पीसीआर के हिसाब से तो मार्केट काफ़ी ज़्यादा हल्का है। ऊपर में रजिस्टेंस मार्केट ने 23,700 स्ट्रांगली फॉर्म किया हुआ है, कल भी रहेगा आज भी है। और नीचे में अगर आप आते हैं तो नीचे में जो सपोर्ट मार्केट ने बना लिया है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है 23,200 का, बट कब तक इसको होल्ड कर पाते हैं इसके बारे में कुछ कह पाना मुश्किल है। 23,300 ये हमारे लिए एक नेक्स्ट इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। 23,300 आज भी मार्केट ने रिजेक्ट किया, 23,350 हम लोग आए थे और 23,650 ऊपर में मार्केट ने रिजेक्ट किया। अभी रेंज तोड़ना ज़रूरी है। अब इसमें से जिस साइड भी मार्केट रेंज तोड़ेगा उस साइड हम लोगों को ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन मिलने की उम्मीद। इसके बाद हम लोग आते हैं, देखो बैंक निफ्टी में 27 नवंबर का डेटा पीसीआर जो है 0.95 का है। बैंक निफ्टी का पीसीआर थोड़ा बढ़ा हुआ है। पोजीशन वाइज अगर आप देखेंगे तो कॉल लेटर बहुत ज़्यादा सुपर एक्टिव है 51,000 के लेवल पर, तो 51,000 के ऊपर निकल पाना थोड़ा सा इम्पॉसिबल है। नीचे में अगर आप देखें तो 50,000 का सपोर्ट मार्केट आज फॉर्म किया है। पुट राइटिंग जो है आज भी काफ़ी ज़्यादा डेटा एडिशन यहाँ पर दिख रहा है। 50,000 का लेवल टूटता है तो बाउंस बैक करने की क्षमता मार्केट के अंदर है, because जो डेटा है उसमें जो पुट राइटिंग है काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। 49,600 पर 10 टाइम ज़्यादा पुट राइटर्स खड़े हुए हैं कॉल राइटिंग के मुकाबले। और जो इमीडिएट अगर आप देखेंगे तो मार्केट 50,500 पर थोड़ा कंफ्यूज है कि 50,500 के ऊपर निकले ना निकले, ये फिलहाल मार्केट के अंदर एक कंफ्यूजन बना है। जैसे इसके ऊपर निकलता है तो सीधा जो रजिस्टेंस मिलेगा 51,000 के लेवल पर मिलेगा, उसके अलावा और कोई रजिस्टेंस अभी बीच में यहाँ पर नजर नहीं आ रहा डेटा के अकॉर्डिंग। नीचे में सपोर्ट काफ़ी सारे हैं, 50,000 का पहला सपोर्ट है, इसके बाद 49,800 का सपोर्ट है। तो नीचे में सपोर्ट काफ़ी है, ऊपर में जो है रजिस्टेंस थोड़े कम है। इसके बाद देखो ये हम लोग आ चुके हैं यहाँ पर यूएस डॉलर इंडेक्स, फिलहाल यहाँ पर थोड़ी गिरावट है और जो कि हमारे लिए थोड़ा अच्छा इंडिकेशन है, रुपया थोड़ा मजबूत होगा। नीचे में अगर आप देखें तो हमारी चारों कंपनी यूएस मार्केट में फ़िलहाल तो पॉजिटिव नज़र आ रही हैं। हल्की सी वीकनेस विप्रो के अंदर है, बट काफ़ी लाइट वीकनेस है, बहुत ज़्यादा हैवी नहीं है। इसके अलावा दुनिया की 6 सबसे बड़ी कंपनी अगर आप देखें, एप्पल पॉजिटिव है, माइक्रोसॉफ्ट पॉजिटिव है, एनवीडिया $140 के ऊपर टिका हुआ है और अमेजोन पॉजिटिव है। आज टेस्ला में ज़बरदस्त तेज़ी है $25 की, 8% मजबूत है, थोड़ा गिरावट हुई थी इससे पहले, तो फिलहाल यहाँ से अच्छी इंडिकेशन है। इसके बाद आप देखेंगे यूएस के 10 साल की बॉन्ड यील्ड यहाँ पर उछाल आया हुआ है, क्योंकि हल्के से ख़राब संकेत है। बाकी नैस्डैक के अंदर तेज़ी अच्छी बनी हुई है 170 पॉइंट्स की। डाउ जोन्स के अंदर भी जो लॉसेज है कम हुए हैं, तो उम्मीद करते हैं कि कल यहाँ पर हमें एक अच्छी ओपनिंग मिल सकती है निफ्टी के अंदर।
क्रूड ऑयल के अंदर थोड़ा सा उछाल आया हुआ है, जो कि थोड़े से अच्छे इंडिकेशन है तेल वाली कंपनीज़ के लिए। और गिफ्ट निफ्टी 23,527 यानी 500 के ऊपर वापस आया है। एक बार आप गिफ्ट निफ्टी का अगर चार्ट पुलअप करेंगे तो आपको समझ में आएगा गिफ्ट निफ्टी थोड़ा सा रिकवर करता हुआ नजर आ रहा है। इससे पहले इसने 23,465 के नीचे ट्रेड किया जरूर था, 2-3 कैंडल फॉर्म हुई थी, बट अभी यहाँ पर एक रिकवरी यहाँ पर आते नजर आ रही है। अगर यहाँ से 23,550 के ऊपर निकल के क्लोजिंग कर देता है गिफ्ट निफ्टी तो कल हम लोगों को अच्छी क्लोजिंग मिल सकती है। इसके बाद अब हम लोग आते हैं सीधा यहाँ से निफ्टी के चार्ट के ऊपर। निफ्टी आज एक रेंज के अंदर इसने ट्रेड किया। कॉल राइटर पुट राइटर में सबसे ज़्यादा आज जो हावी रहे वो कॉल राइटर्स थे। आप देखो कि कॉल राइटर्स ने 23,550 का जो लेवल है उसको इतनी आसानी से आज क्रॉस नहीं करने दिया। एक बार के लिए क्रॉस किया जरूर था बट वापस से पटक दे नीचे। और अगर हम लोग कल वापस 23,550 के आसपास आते हैं खुलने के बाद तो यहाँ पर हम लोग वापस सेलिंग के बारे में प्लान कर सकते हैं। एक बार सेल करके चल सकते हैं। स्टॉप लॉस रखना होगा 23,620 के लेवल का, क्योंकि 23,620 का लेवल टूटता है तो फिर मार्केट के अंदर एक छोटा सा रिकवरी आ सकती है। नीचे में अगर हम देखें तो मार्केट ने सेकेंड हाफ के अंदर 23,375 के लेवल को सपोर्ट के रूप में रिस्पेक्ट किया, इसको ब्रेक नहीं किया, तो ये हमारे लिए कल एक इमीडिएट सपोर्ट रहेगा। इसके आसपास आते हैं 23,375, तो एक छोटा सा स्टॉप लॉस लेके 23,325 का हम लोग एक पुल बैक के लिए ट्राई कर सकते हैं। और 23,540 के आसपास आएगा तो वहाँ पर हम लोग सेलिंग के बारे में प्लान करेंगे। इसके बाद आप देखते हैं बैंक निफ्टी। कल हमारी वीकली एक्सपायरी, आखिरी एक्सपायरी है बैंक निफ्टी की। देखो बैंक निफ्टी ने यहाँ पर आप देखो इससे पहले जो फॉल लिया था ये था 50,800 के लेवल पर। तो कल हमारे लिए सेलिंग एरिया क्या रहेगा, सेम यही एरिया रहेगा। 50,800 के आसपास अगर मार्केट आता है, रिकवर करता है इतना, हालांकि चांसेस तो कम है, बट अगर कर जाता है तो यहाँ पर हम लोग सेल कर सकते हैं कि स्टॉप लॉस रहेगा हमारा 51,000 के लेवल का छोटा स्टॉप लॉस रहेगा। और नीचे में सपोर्ट क्या है, देखो नीचे में मार्केट ने जो सपोर्ट आज बनाया है वो है 50,000 के लेवल का। अगर कल खुलने के बाद इसके आसपास आते हैं तो एक छोटा सा स्टॉप लॉस रख के हम लोग एक चांस ले सकते हैं। 49,865 का एक स्टॉप लॉस लेंगे। मार्केट जहाँ भी ओपन करता है वहाँ से अगर पहले सपोर्ट की तरफ आते हैं जो कि 50,000 के आसपास का रहेगा तो हम लोग पुल बैक के लिए ट्राई करेंगे। 50,600 रजिस्टर्स 1 है कल के लिए। 50,600 के आसपास आते हैं तो थोड़ा बहुत झटका मिल सकता है। 50,600 अगर पार करते हैं, 800 के पास आने पर हम लोग यहाँ पर 100% एक बार सेल के बारे में प्लान करेंगे। 50,800 से ऊपर निकल पाना थोड़ा सा मुश्किल नजर आता है, और अगर टिक जाते हैं 50,000 के 800 के ऊपर तो फिर उसके अलावा मार्केट जो है एक अच्छी रिकवरी दे सकता है। तो चांसेस है कि मार्केट कल आपको एक वॉलेटाइल मार्केट दे सकता है, दोनों साइड के ट्रेड हमको मिल सकते हैं अच्छे खासे। बाकी अगर कोई भी लेवल्स में चेंजेस होते हैं तो हम लोग आपके लिए लाइव मार्केट में Telegram के ऊपर अपडेट जरूर करेंगे। आज के लिए फिलहाल इस में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for listening, have a nice day.